नमस्कार, मैं हूं Anju Pankaj. बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। मदरसों को लेकर अक्सर कई तरह के खुलासे होते रहते हैं। ये मदरसे ही हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि एक तो इन मदरसों में कट्टरवादी सोच वाले लोगों को पैदा किया जाता है, दूसरी तरफ इन मदरसों में विदेशों से, मुस्लिम कंट्रीज से करोड़ों की फंडिंग आती है। हवाला के जरिए यहाँ पैसा पहुंचता है और उस पैसे का इस्तेमाल लव जिहाद के लिए होता है, लैंड जिहाद के लिए होता है और धर्मांतरण के लिए होता है। उस पैसे से पीएफआई के आतंकवादियों की फंडिंग भी की जाती है। और कई बार जब देश में एंटी इंडिया प्रोटेस्ट होते हैं, जैसे आपको याद होगा सीएए के खिलाफ भी शाहीन बाग में और देश के अलग-अलग इलाकों में लंबे समय तक चलने वाले आंदोलन हुए थे, उनकी फंडिंग भी इन्हीं मदरसों में वाया पीएफआई वहां तक पहुंचती है। तो यानी कि एक तरह से विदेशी फंडिंग का अड्डा बन चुके हैं ये मदरसे। लेकिन अब बिहार के मदरसों को लेकर एक बहुत ही चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। एनसीपीसीआर के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो ने बाकायदा ट्वीट करके इसके बारे में जानकारी दी है। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, बिहार राज्य में सरकारी फंडिंग से चलने वाले मदरसों में तालीमुल इस्लाम और ऐसी ही अन्य किताबें पढ़ाई जा रही हैं जो पाकिस्तान में छपती हैं। इस किताब में गैर इस्लामिकों को काफिर बताया गया है। इन मदरसों में हिंदू बच्चों को भी दाखिला दिए जाने की सूचना एनसीपीसीआर को मिली है, लेकिन बिहार सरकार संख्या अनुपात की आधिकारिक जानकारी नहीं दे पा रही है। यानी कि बिहार सरकार ये जानकारी नहीं दे पा रही है कि किस मदरसे में कितने मुस्लिम बच्चे पढ़ रहे हैं और कितने गैर मुस्लिम बच्चे यानी कि हिंदू बच्चे पढ़ रहे हैं। आगे उन्होंने ट्वीट में लिखा है, हिंदू बच्चों को मदरसों से स्कूल में स्थानांतरित करने के सवाल पर बिहार मदरसा बोर्ड ने बताया कि मदरसे का पाठ्यक्रम यूनिसेफ इंडिया ने तैयार किया है। यानी कि जो हिंदू बच्चे वहां पर पढ़ रहे हैं, जब एनसीपीसीआर की तरफ से कहा गया कि इन बच्चों को मदरसों से हटाकर नॉर्मल स्कूल में डाला जाए, तो ये सफाई दी गई मदरसा बोर्ड की तरफ से कि जो सिलेबस, जो पाठ्यक्रम मदरसों में बच्चों को पढ़ाया जा रहा है, दरअसल उसे तो यूनिसेफ इंडिया ने तैयार किया है। आप सोचिए, क्या यूनिसेफ इंडिया ये तय करेगा कि पाकिस्तान के मदरसों में जो किताबें बच्चों को पढ़ाई जा रही हैं वो भारत में बिहार के मदरसों में भी पढ़ाई जाए? क्या यूनिसेफ इंडिया ये पाठ्यक्रम तय करेगा? तो बिहार मदरसा बोर्ड जिस तरह के दावे कर रहा है वो बिना सिर पैर के दावे हैं। ऐसे में प्रियंक कानूनगो का कहना है कि यूनिसेफ इंडिया और मदरसा बोर्ड मिलकर जो कुछ कर रहे हैं मदरसों में पाठ्यक्रम के नाम पर, दरअसल वो तुष्टिकरण की पराकाष्ठा है। उन्होंने कहा कि बच्चों के संरक्षण के नाम पर दान में मिले और सरकारों से ग्रांट मिले पैसे से कट्टरवादी पाठ्यक्रम बनाना यूनिसेफ का काम नहीं है।
यूनिसेफ इंडिया ये तय नहीं करेगा कि मदरसों में कौन सा पाठ्यक्रम पढ़ाया जाए। यूनिसेफ इंडिया का ये भी काम नहीं है कि वो पाकिस्तान के मदरसों में पढ़ाई जाने वाली किताबें यहाँ के लिए रिकमेंड करे। आगे उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, आरटीई यानी कि राइट टू एजुकेशन के इतर गतिविधि में फंड का दुरुपयोग भारत के संविधान का उल्लंघन है और यूनिसेफ इंडिया को इसकी जांच करनी चाहिए। आगे उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि आरटीई यानी कि राइट टू एजुकेशन के इतर इस तरह की गतिविधियां जो मदरसों में हो रही हैं, पाकिस्तान के पाठ्यक्रम को फॉलो किया जा रहा है, दरअसल वो भारत के संविधान का उल्लंघन है और उनका कहना है इसकी जांच पड़ताल होनी चाहिए और ये सब कुछ जो है वो यूएन की निगरानी में भी आना चाहिए। और उन्होंने ये भी कहा कि प्रिस्क्राइब्ड पाठ्यक्रम जो है उसमें ऐसी कई किताबें शामिल हैं जो पाकिस्तान में छपवाई जाती हैं और अभी फिलहाल वो लोग यानी कि एनसीपीसीआर की टीम उसके कंटेंट पर और रिसर्च भी कर रही है कि इसके अलावा और क्या-क्या यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है। ये जो सिलेबस है इसमें एक तो गैर इस्लामिकों को, गैर मुसलमानों को काफिर बताया जा रहा है। तो ऐसे में आप सोचिए कि यहाँ पर बिहार के मदरसों से पढ़ने वाले बच्चों की सोच क्या होगी? क्या वो कट्टरवादी सोच लेकर समाज में नहीं जाएंगे? जबकि हमारे देश में राइट टू एजुकेशन है और ये माना जाता है कि मदरसों में पढ़ने वाले बच्चों के भी एक हाथ में कुरान हो और दूसरे हाथ में कंप्यूटर होना चाहिए, ताकि कल को आगे चलकर वो बाकी बच्चों के साथ कंपीट कर सके, नौकरी हासिल कर सके, उनको रोजगार मिल सके, इंजीनियर बन सके, डॉक्टर बन सके, आईएएस बन सके। लेकिन अगर बिहार के मदरसों में बच्चों को दीनी तालीम जो दी जा रही है वो पाकिस्तान में छपने वाली किताबों से दी जा रही है, तो फिर उनका मानसिक विकास कैसा होगा? मदरसों में पढ़ने वाले बच्चे दूसरे बच्चों के साथ कंपीट कैसे करेंगे? इसीलिए एनसीपीसीआर के अध्यक्ष जो है प्रियंक कानूनगो, उनका कहना है कि मदरसा बोर्ड को खारिज कर दिया जाना चाहिए, रद्द कर दिया जाना चाहिए, मदरसे होने ही नहीं चाहिए। और चौंकाने वाली बात यह है कि इन मदरसों में हिंदू बच्चों के दाखिला लेने की बातें भी आ रही हैं। अगर यहाँ पर इस्लामिक पढ़ाई करवाई जा रही है, दीनी तालीम बच्चों को दी जा रही है, तो वो तो फिर मुस्लिम बच्चों के लिए हुई ना, वहां पर हिंदू बच्चों का क्या काम? इसके अलावा एनसीपीसीआर ने मध्य प्रदेश के मदरसों में चल रहे एक बड़े फर्जीवाड़े का भी खुलासा किया है। दरअसल मध्य प्रदेश में अभी हाल ही में श्योपुर में 80 में से 56 ऐसे मदरसे हैं जिनकी मान्यता रद्द की गई है और वहां पर सबसे बड़ा खुलासा ये हुआ है कि मुस्लिम बच्चे तो मदरसों में पढ़ रहे हैं, लेकिन वहां पर हिंदू बच्चों के नाम भी दर्ज हैं और जो आंकड़े हैं, जो रजिस्टर है, उसमें इस बात का पता चलता है कि मुस्लिम बच्चों के मुकाबले उन मदरसों में हिंदू बच्चों की ज्यादा तादाद दिखाई गई है, जबकि वहां पर पढ़ने वाले बच्चे हिंदू है ही नहीं, लेकिन हिंदू बच्चों के नाम मदरसों के रजिस्टर में रजिस्टर किए गए हैं। और ऐसा किस लिए हो रहा है, इसका खुलासा भी एनसीपीसीआर ने किया है। एनसीपीसीआर के मुताबिक जिन हिंदू बच्चों का दाखिला मध्य प्रदेश के मदरसों में दिखाया गया है, वो सरकारी या प्राइवेट स्कूलों में पढ़ते हैं, वो कभी मदरसा गए ही नहीं। इन बच्चों के माता-पिता को भी पता नहीं है कि उनके बच्चों का नाम मदरसों में दर्ज है। दरअसल मदरसा संचालकों ने इन बच्चों से जुड़ी सारी जानकारी गैर कानूनी तरीके से हासिल करके मदरसे में फर्जी तरीके से दर्ज कर ली और दिखाया कि इन सब का admission यहाँ पर हो गया है। इस तरह यहाँ पढ़ने वाले छात्रों में मुसलमानों से ज्यादा हिंदू बच्चे हैं। क्या आप कभी सोच सकते हैं कि हिंदू बच्चे मदरसों में पढ़ने के लिए जाएंगे? हिंदू बच्चे वहां पर क्या करने के लिए जाएंगे? किस बात की पढ़ाई करने के लिए जाएंगे? हिंदू बच्चे इस्लाम की दीनी तालीम क्यों लेना चाहेंगे? लेकिन इसके बावजूद फर्जीवाड़ा करके हिंदू बच्चों के नाम मध्य प्रदेश के मदरसों में दर्ज है। और हिंदू बच्चों के नाम पर किस तरह का फर्जीवाड़ा मध्य प्रदेश के मदरसों में हो रहा है, उसके कई उदाहरण हैं। जैसे एक बच्चा है जिसका नाम है मानव गोयल, उसका नाम 2004 में भी मध्य प्रदेश के मदरसे में दर्ज था, 2018 में भी उसका नाम वहां के मदरसे में दर्ज था, 2023 में भी उसका नाम वहां के मदरसे में दर्ज है। जबकि आज की तारीख में मानव गोयल एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, तो उसका नाम वहां पर दर्ज कैसे हो गया? 2004 में जिसका नाम मदरसे में दर्ज हुआ वो 2023 तक, यानी कि लगभग 19 साल तक भी मदरसे में ही पढ़ रहा था। आगे देखिए, एक लड़की है प्रिया मित्तल उसका नाम है, वो आज की तारीख में डॉक्टर है, लेकिन उसका नाम भी मध्य प्रदेश के मदरसे में आज भी दर्ज है। ज्योत्सना गोयल भी एक डॉक्टर है, लेकिन उसका नाम भी मदरसे में दर्ज है। डेटा चुराकर ये नाम मदरसे में दर्ज किए गए, लेकिन किसी ने इतनी जहमत नहीं उठाई कि इन नामों को हटा दिया जाए। पिछले 15-15, 20-20 साल से ये नाम मदरसों में दर्ज है। इस तरीके का फर्जीवाड़ा मध्य प्रदेश के मदरसों में चल रहा है। ऐसे अनेकों उदाहरण हैं जहां पर हिंदू बच्चों के नाम सालों से दर्ज है मदरसे में, सिर्फ और सिर्फ सरकार से पैसा और राशन का खाना लेने के लिए। जी हाँ, सरकार की तरफ से जो फंडिंग होती है इन मदरसों में, उसके लिए वहां पर ज्यादा तादाद दिखाई जाती है बच्चों की, ताकि फंडिंग सरकार से मिलती रहे। इसलिए मुस्लिम बच्चों के नाम तो है वहां पर, लेकिन हिंदू बच्चों के नाम भी डेटा चोरी करके वहां पर जानबूझकर डाले जाते हैं। दरअसल मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से मदरसों में पढ़ने वाले 100 बच्चों के लिए हर महीने पचास हजार रुपए से साठ हजार रुपए तक की मदद की जाती है। अगर एक मदरसे में 100 बच्चे होंगे तो आप सोच लीजिए पचास हजार से साठ हजार रुपए हर महीने उस मदरसे को मिलेंगे। अगर उस मदरसे में बच्चों की तादाद 200 होगी तो आप मान लीजिए कि एक लाख से एक लाख बीस हजार रुपए उस मदरसे को मिलेंगे, तो बच्चों की तादाद ज्यादा रहे और ज्यादा पैसा मध्य प्रदेश सरकार से मदरसे को मिल सके, इस होड़ में हिंदू बच्चों के नाम भी बाकायदा उनका पूरा डेटा चोरी करके मदरसों में दर्ज कर दिया जाता है और साल दर साल वो नाम वहां पर दर्ज रहता है ताकि सरकार की तरफ से मिलने वाला पैसा निरंतर मिलता रहे। इसके अलावा भी मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से इन मदरसों को कई तरह की मदद दी जाती है। इनमें शिक्षकों के वेतन से लेकर अनाज भी शामिल है। अगर किसी मदरसे में सौ बच्चे हैं और हर महीने उनकी उपस्थिति सत्तर प्रतिशत रहती है तो फिर दो क्विंटल दस किलो गेहूं खाना बनाने के लिए दिया जाता है। ग्यारह हजार चार सौ चालीस रुपए भी दिए जाते हैं और जो रसोईया वहां पर काम करता है उसको देने के लिए चार हजार रुपए हर महीने के हिसाब से वेतन दिया जाता है। और ये सारी सुविधाएं मदरसों को दी जाती हैं। तो मदरसे ये कोशिश करते हैं कि सारी सुविधाएं मदरसों को मिलती रहे, इसलिए बच्चों की तादाद ज्यादा दिखाने के लिए हिंदू बच्चों के नाम भी मदरसों में डाल दिए जाते हैं। कोई ये समझने की कोशिश नहीं करता है कि हिंदू बच्चे वहां पर कौन सी शिक्षा लेने के लिए आएंगे। वो कभी मदरसों में पढ़ने के लिए नहीं जाते, लेकिन इन मदरसे वालों को जब मुसलमान बच्चे नहीं मिलते और इनका आंकड़ा सौ के पार नहीं जाता है तो फिर ये हिंदू बच्चों के नाम भी एक साजिश के तहत मदरसे में रजिस्टर कर देते हैं। इसके अलावा इन मदरसों में पढ़ाने वाले स्नातक शिक्षक को हर महीने तीन हजार रुपए वेतन मिलता है सरकार की तरफ से और पोस्ट ग्रेजुएट को हर महीने छह हजार रुपए का वेतन मिलता है। तो ये जो हिंदू बच्चों के नाम मदरसे में रजिस्टर करवाने का या मदरसे में रजिस्टर में दिखाने का जो चलन है वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए हो रहा है ताकि ये सारा पैसा मदरसों को हर महीने मिलता रहे। एक तो इन मदरसों को विदेशों से फंडिंग मिलती है, करोड़ों रुपए हवाला के जरिए इनके पास आता है, लेकिन ये राज्य सरकार को लूटने से भी बाज नहीं आते हैं। इसलिए दीनी शिक्षा हिंदू बच्चों को भी दे रहे हैं, उनके नाम भी रजिस्टर में डाल दिए जाते हैं। बैठे बिठाए हर महीने उनको दो से ढाई लाख रुपया मिलता है अगर उनके मदरसे में सौ बच्चे पढ़ रहे हैं, इसलिए हिंदू बच्चों के नाम इसमें डाले जाते हैं। आगे देखिए, मध्य प्रदेश के भिंड इलाके में कुछ मदरसे हैं जिनमें कितने हिंदू बच्चे पढ़ रहे हैं और कितने मुस्लिम बच्चे पढ़ रहे हैं, उसका आंकड़ा भी सामने दिया है एनसीपीसीआर ने। भिंड के मदरसा हुसैनी फॉर ओनली गर्ल्स में कुल सतहत्तर बच्चे हैं जिनमें चवालीस प्रतिशत हिंदू हैं। ये मदरसा सिर्फ लड़कियों के लिए है, लेकिन सतहत्तर बच्चे हैं और चवालीस प्रतिशत हिंदू हैं। भिंड के ग्यारह महावीर नगर के अलीमुद्दीन के मकान में चल रहे मदरसा दीन अकबर और Husaini programme for only girls में तिरासी विद्यार्थी हैं, जिनमें तिरपन प्रतिशत छात्र हिंदू हैं।
अगर हिंदुओं के नाम वो नहीं डालेंगे तो आंकड़ा सौ के पार नहीं जाएगा और पैसा नहीं मिलेगा सरकार से। भिंड के सुभाष नगर में चल रहे मदरसा मस्जिद नबी में सतासी छात्र हैं, जिनमें चवालीस प्रतिशत हिंदू हैं। अगर भिंड और मुरैना में मदरसों की बात करें तो मुरैना में सत्तर और भिंड में सड़सठ मदरसे चल रहे हैं। दोनों जिलों के कुल एक सौ सैंतीस मदरसों में तीन हजार आठ सौ अस्सी हिंदू बच्चों के नाम रजिस्टर्ड है। और गौर करने वाली बात यह है कि मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा मुस्लिम आबादी बुरहानपुर जिले की है, फिर भी वहां तेईस मदरसे हैं। ये फर्जीवाड़ा अनुदान और मिड डे मील का अनाज और पैसा हड़पने के लिए किया जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि सरकार से जो अनुदान मिलता है, जो हर महीने मिड डे के नाम पर अनाज मिलता है, अलग-अलग लोगों को वेतन मिलता है सरकार की तरफ से, वो मिलता रहे, इसलिए इतने बड़े पैमाने पर मध्य प्रदेश में फर्जीवाड़ा हो रहा है। और इन मदरसों में बाकायदा कितने प्रतिशत हिंदू बच्चे हैं उनके नाम का भी जिक्र है। और अब मध्य प्रदेश सरकार ने बहुत सख्त रुख अपना लिया है। उन्होंने बाकायदा जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसको ये आदेश दिया है कि वो खुद जाकर इन मदरसों का मुआयना करेंगे, वहां जाकर देखेंगे कि कौन-कौन बच्चे वहां पर पढ़ रहे हैं और किस तरह की एजुकेशन वहां पर दी जा रही है। और ये जो फर्जीवाड़ा है कि हिंदू बच्चे वहां पर पढ़ाए जाते हैं, हिंदू बच्चों के नाम रजिस्टर में दर्ज है, आखिर वो हिंदू बच्चे कौन हैं और कैसे उनके नाम यहाँ पर डाले गए, किसने डाले गए? और हिंदू बच्चों की जानकारी के बिना, उनके माता-पिता की जानकारी के बिना ये नाम जिसने भी डाले हैं उसके चलते इन मदरसों की मान्यता रद्द की जाएगी। ये ऑर्डर इस खुलासे के बाद मध्य प्रदेश सरकार ने दे दिया है। और फिर आपको याद होगा इसी साल अप्रैल महीने में उत्तर प्रदेश में भी योगी सरकार ने तेरह हजार मदरसों पर गाज गिराई थी। उत्तर प्रदेश में जो मदरसे चल रहे हैं, खासतौर पर नेपाल के साथ जो सीमा है वहां पर गैर कानूनी तरीके से मदरसे चल रहे हैं और इन मदरसों में जो पैसा आता है वो खाड़ी के देशों से आता है, मुस्लिम देशों से आता है और उस पैसे का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो धर्मांतरण के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यूपी एटीएस ने इसको लेकर बड़े-बड़े खुलासे किए थे और बहुत से लोगों को गिरफ्तार किया था। उस पैसे का इस्तेमाल लव जिहाद के लिए भी किया जाता है, लैंड जिहाद के लिए किया जाता है। और आपको याद होगा इसी साल अप्रैल महीने में उत्तर प्रदेश में तेरह हजार मदरसों की मान्यता रद्द की गई थी। बहुत सारे मदरसे गैर कानूनी तरीके से चलाए जा रहे थे जो कहीं पर रजिस्टर्ड नहीं थे और इन मदरसों में बड़े पैमाने पर खाड़ी के देशों से करोड़ों रुपए की फंडिंग आती है और उस फंडिंग का इस्तेमाल धर्मांतरण के लिए तो किया ही जाता है। आपको याद होगा यूपी एसटीएफ ने पिछले साल कितने लोगों को गिरफ्तार किया था जो धर्मांतरण के काम में लगे हुए थे। लव जिहाद में वो पैसा इस्तेमाल होता है, लैंड जिहाद में होता है और साथ ही साथ कई आतंकवादी संगठनों को भी उसके जरिए फंडिंग की जाती है।
ऐसे में योगी सरकार ने इन सब मदरसों से ये जानकारी मांगी थी कि इनको फंड कहां से मिलता है, कौन इनको फंडिंग करता है, कहां से इनको पैसा आता है, इसका पूरा लेखा जोखा योगी सरकार ने मांगा था। और जिन मदरसों ने अपनी रजिस्ट्री के साथ साथ सारे दस्तावेज और पैसा कहां से आ रहा है ये जानकारी अधिकारियों को दी थी, वो तो बच गए, लेकिन जो ये जानकारी नहीं दे पाए उन पर गाज गिरी थी। तेरह हजार मदरसों पर ताला लगा है। और अब जिस तरह की जानकारी मध्य प्रदेश से आ रही है, बिहार से आ रही है, ये अपने आप में बहुत चौंकाने वाले खुलासे हैं। इसकी तरफ ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि अगर बिहार के मदरसों में, पाकिस्तान के मदरसों में पढ़ाए जाने वाला पाठ्यक्रम फॉलो किया जा रहा है, वो भी यूनिसेफ इंडिया के नाम पर, तो ये अपने आप में बहुत बड़ा फर्जीवाड़ा है। एक कट्टर सोच इन मदरसों में पैदा की जा रही है। आपको याद होगा पिछले दिनों एक आतंकवादी गिरफ्तार हुआ था और पता चला था कि वो उत्तर प्रदेश के एक मदरसे से पढ़ा था। तो मदरसे में पढ़ने वालों की सोच कितनी कट्टर होगी, इसके कई उदाहरण पहले भी देखने को मिले हैं। ऐसे में मध्य प्रदेश सरकार के साथ साथ बिहार सरकार को भी मदरसों पर पूरी तरह से नजर रखने की जरूरत है। वहां पर किसको पढ़ाया जा रहा है, क्या पढ़ाया जा रहा है, ये राज्य सरकारों की जिम्मेदारी है, मदरसा बोर्ड की जिम्मेदारी है। ऐसे में आने वाले दिनों में बिहार के भी कई मदरसों पर ताला लगने के पूरे पूरे आसार हैं और मध्य प्रदेश में तो ये कार्रवाई शुरू हो चुकी है। लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि इन मदरसों में पाठ्यक्रम जो फॉलो किया जा रहा है वो पाकिस्तान में छपता है। जो बच्चे पाकिस्तान में छपने वाला पाठ्यक्रम पढ़ेंगे, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उनकी सोच कितनी कट्टर होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे चैनल को अपना पूरा समर्थन दें। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। भारत माता की जय हो। वंदे मातरम और जय श्री राम।